हेलो एवरिवन, स्वागत है आप सभी का हर ग्यारेज की एक और फेश वीडियो में अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आज हमारे बीच में मौजूद है अल्ट्रोस टर्बो ये इसका टॉप मॉडल है बात करूँ अल्ट्रोस के बारे में तो ये इंडिया की most safest premium hatchback है और personally मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है बट मुझे ऐसा लगता है कि इसमें कुछ खामिया भी थी जैसे कि मैंने ownership reviews भी लिये और honor से भी पूछा तो सब ने ये ज़रूर mention किया की power की कमी feel होती है क्योंकि इसकी जो body है वो काफी बलकी है तो इस वज़े से पहले power की कमी feel हुआ करती थी तो टाटा ने इस बात को समझा और improve करते हुए इसका turbo variant निकाल दिया तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे सारे बदलाव सारे चेंजिस के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या इसमें extra offer किया गया है तो चलिए फिर let's begin एक छोटी सी जानकारी अगर आप राजिस्तान से बिलॉंग करते हैं और टाटा की कोई भी काप अचेस करना चाहते हैं तो आप जूनेक मोटर श्री गंगा नगर में कॉन्टाक कर सकते हैं इनका कॉन्टाक नंबर आपको नीचे दिख रहा होगा शुरुआत करते हैं बदलाव रंबर बन से तो एकस्टीर में आपको किसी भी तरह का कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा सिवाए इसके यहाँ पे आपको आई टर्बो की बैजिंग दी गई है और आई टर्बो मीन्स इंटैलिजन टर्बो बात करें चेंज नमबर टू के बारे में तो अल्टरोष् टर्बो में आपको टू टुटर्स रियर में भी देखने को मिलते हैं फ्रन्ट में तो आपको पहले ही टू टु टुटर्स दिए जाते थे बट इसमें आपको वन टुटर इस वले दोर पी दिया गया है and second tweeter आपको दूसरे डोर पे देखने को मिलेगा Ultros की जो sound quality थी वो पहले ही बहुत अच्छी थी क्योंकि यह harmon powered है पट अब आपको इसकी sound quality में कुछ improvement भी देखने को मिलेगी बात करूँ change number 3 के बारे में तो Ultros Turbo में आपको अब leather seats offer कर दी गई है जो बहुत ही जादा classy and premium लग रही है Ultros एक premium hatchback है और कहीं न कहीं इसकी मुझे थोड़ी सी कमी लगा भी करती थी तो अब इसे fulfill कर दिया गया है और यह सच में बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है Talking about change number 4 हलांकि बहुत छोटा सा change है बड़ change तो है पहले आपको infotainment पे हर्मन की बैजिंग नहीं देखने को मिलती थी अब आपको यहां पे हर्मन की बैजिंग भी देखने को मिलती है Talking about change number 5 तो सबसे पहले आप एक सेकिंड के लिए वेट कीजिए मैं का को स्टार्ट कर लो तो यहां पे आपको एक express school का feature मिल गया है जैसे कि आप देख सकते हैं कि जैसे ही आप इसका button प्रेस करेंगे तो जो इसका AC है वो अपनी maximum capacity पे work करने लगेगा और windows को roll down कर दिया जाएगा जिससे की cabin instantly cool हो सके Talking about change number 6 तो यहां पे infotainment में आपको what three words नाम का feature मिलता है जो आपकी navigation में बहुत जादा help करता है आप three words में इसको अपना address describe कर सकते हैं Talking about change number 7 तो जो इसका 7th number change है वो भी आपको infotainment में ही देखने को मिलेगा यहां पे आपको एक doodle नाम का feature मिलता है जिसे यूज करके इसकी home screen पर आप अपना personalized wallpaper लगा सकते हैं Talking about change number 8 तो यहां पे जो इसका infotainment card touch response है वो पहले से काफी जादा fluid कर दिया गया है पहले यह थोड़ा lag ही लगता था लेकिन अब आपको यह काफी fluid देखने को मिलेगा Talking about change number 9 तो यहां पे आपको एक बटन दिया गया है here is sport drive mode activated जैसे कि इसको सुनके आपको पता चल ही गया होगा कि अब आपको इस पे sport drive mode भी ओफर कर दिया गया है 10th number change भी आपको इसके infotainment में ही देखने को मिलेगा यहां पे आपको English voice command का option मिल जाता है जैसे कि मैं आपको करके दिखाऊंगी fan की speed बढ़ाईए जरूर fans की speed बढ़ाकर दो की जा रही है तो मुझे लगता है यह एक बहुत ही अच्छा फीचर है हिंदी हमारी मात्रभाशा भी है और साथ में बहुत से ऐसे लोग हैं जो हिंदी में ही comfortable होते हैं इंग्लिश में properly बात करने में और सुनने में comfortable नहीं होते तो इस फीचर के लिए एक big thumbs up बात करें change number 11 की तो इसमें आपको IR ओफर किया गया है जो कि एक connected car feature है बहुत अच्छी बात है कि एक hatch pack में भी आपको connected car features ओफर किये जा रहे हैं इससे आप बहुत easily अपने phone की help लेते हुए car को lock unlock कर पाएंगे साथ में चोटे मोटे और भी काम जैसे hazard lamp on करना या फिर head lamps on करना या in case आपने बहुत बड़ी parking में अपनी car को park किया है तो phone की help से car को डूणना ये सब चोटे मोटे काम भी कर पाएंगे बात करूँ change number 12 के बारे में तो अल्ट्रोस टर्बो के साथ आपको एक और color option मिल जाता है विच इस harbor blue बहुत ही ज़ादा eye catching और interesting सा color लगा मुझे तो एक बहुत ही ज़ादा अच्छी बात है कि आपके पास एक और color option अब offer हो गया है 13th and the biggest change जो आपको इसके नाम से ही पता लग रहा होगा 24bhp of power and extra 27 newton meter का talk निकाल के दे देता है simply saying यह पहले से ज़्यादा powerful आपको फील होगी thank you so much for watching this video, video अच्छी लगी है तो like ज़रूर करिएगा और instagram पे भी follow कर लो अप तो reels भी ढालने लगी हूँ यहाँ पे आपको मेरा instagram handle देख जाएगा वहाँ पे भी जाके मुझे ज़रूर follow करिएगा और channel को subscribe की विना जाना तो आपको वैसी भी allowed नहीं है तो चलिए फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में till then bye bye take care and drive safe